हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ फुले फुले गोल गोल suji के appam. सुबह के नाश्ते के लिए ये परफेक्ट रेसिपी है जो झट से बन भी जाती है और सबको अच्छी लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने आधा किलो suji ली है पाँच जन के हिसाब से। Suji में अब एक कप छाछ का मिलाएँगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने इसमें एक कप पानी का भी डाल दिया। अभी इसे भी अच्छे से मिक्स करके हम suji को 20 मिनट सेट होने के लिए रखेंगे। तब तक suji अच्छे से फूल जाएगी। अभी मैंने लिया है एक कटा हुआ टमाटर, शिमला मिर्च, गाजर, अदरक लहसुन का पेस्ट और एक प्याज। सब्जियों को पकाने के लिए मैंने सरसों का तेल लिया है। तेल गर्म होने के बाद एक चम्मच राई का, कड़ी पत्ते और अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दिया। अदरक लहसुन को भूनने के बाद प्याज डाल के उसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँ। मैंने जो सब्जियाँ इसमें ऐड करी हैं, आप उसके अलावा भी अपनी पसंद की सब्जियाँ डाल सकते। अभी मैंने इसमें एक ग्रेट की हुई गाजर भी डाल दी, एक कटी हुई शिमला मिर्च, एक टमाटर और तीन से चार हरी मिर्चियाँ डाल के इसे भी हम पकाएँगे। सारी सब्जियों को तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। दो छोटे चम्मच इसमें नमक के डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच इसमें मैंने काली मिर्च का और एक चम्मच इसमें गरम मसाला का ऐड किया। अभी हम गैस को बंद कर देंगे। Suji जो हमने रेस्ट करने रखी थी वो भी अच्छे से फूल चुकी है। अभी इसमें तड़के वाली सब्जी भी ऐड कर देंगे। इसे भी अच्छे से आप मिक्स कर लें। आप चाहे तो बिना फ्राई किए भी कच्ची सब्जियां डाल सकते हैं। अभी मैंने इसमें आधा चम्मच नमक का, आधा चम्मच इसमें baking soda का डाला और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से फेंट लिया और एक चम्मच इसमें कुकिंग ऑयल का डाल दिया। अभी Batter को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम पैन को तेल से ग्रीस करेंगे। अब हमें सभी मोल्ड में Batter को डालना है। एक एक चम्मच हर मोल्ड में हम डालेंगे। आप चाहे तो बिना तेल लगाए भी Appam को पका सकते हैं। अभी मैंने तेल को ऊपर से भी थोड़ा लगा दिया। इसको अब हम दोनों साइड से दो दो मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएँगे। एक साइड से पकने के बाद इसे चम्मच से उल्टा करके दूसरी साइड से भी दो मिनट तक पका लें। हम यहाँ पे Instant Appam बना रहे हैं तो मैंने इसमें baking soda का इस्तेमाल किया है। अगर आप बिना baking soda के बनाना चाहते हो तो आप रात को इस suji और दही को मिक्स करके फर्मेंट होने के लिए रखते, वो अच्छे से नेक्स्ट डे फुले फुले Appam बनेंगे। तो अब हमारे Appam बनके रेडी हो चुके हैं। तो उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।